नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको दीपावली की कथा सुना रहा हूँ। एक गांव में एक साहूकार रहता था। इस साहूकार की एक बेटी थी जो प्रतिदिन पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाया करती थी। जिस पीपल के वृक्ष पर वह जल चढ़ाया करती थी उस पर देवी लक्ष्मी का वास था। एक दिन माता लक्ष्मी ने साहूकार की बेटी से कहा, मैं तुम्हारी मित्र बनना चाहती हूँ। साहूकार की बेटी ने कहा, मैं पहले इस बात की अनुमति अपने पिता से लेकर आऊंगी। साहूकार ने अपनी बेटी को मित्रता करने की अनुमति प्रदान कर दी। अगले दिन साहूकार की बेटी ने माता लक्ष्मी की मित्रता को स्वीकार कर लिया। दोनों अच्छे मित्र की भांति एक दूसरे से बातचीत करने लगी। एक दिन माता लक्ष्मी ने साहूकार की बेटी को अपने घर आमंत्रित किया। माता लक्ष्मी ने साहूकार की बेटी का अपने घर पर भव्य रूप से स्वागत किया और भोजन परोसकर बोली कि अब तुम मुझे अपने घर कब बुलाओगी? साहूकार की बेटी ने माता लक्ष्मी को अपने घर को आने का न्योता दे दिया। माता लक्ष्मी ने उसका न्योता स्वीकार भी कर लिया। माता लक्ष्मी ने साहूकार की बेटी का बेहद ही शानदार तरीके से आदर सत्कार किया, लेकिन साहूकार की बेटी अब इस चिंता में पड़ गई कि घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, माता लक्ष्मी का अच्छे से स्वागत कैसे करेगी। साहूकार ने अपनी बेटी को उदास देखा तो वह समझ गया। उसने अपनी बेटी से कहा, जाकर मिट्टी से चौका लगाओ, सफाई करो, चौमुखी बत्ती वाले दीपक का निर्माण करो तथा माता लक्ष्मी जी का ध्यान करो। साहूकार की बेटी अपने पिता के कहने पर माता लक्ष्मी का ध्यान करती हैं। इसी बीच एक चील किसी रानी का नौ लख का हार उसके घर ले आती है। साहूकार की बेटी उस हार को बेचकर लक्ष्मी जी के स्वागत तथा भोजन का इंतजाम कर लेती है। माता लक्ष्मी जी गणेश जी के साथ में साहूकार के घर पर आईं। साहूकार की बेटी बड़े आदर सत्कार से दोनों का स्वागत करने लगी। इससे माता लक्ष्मी तथा गणेश जी प्रसन्न हो गई तथा वे दोनों को साहूकार की बेटी और साहूकार को खूब आशीष प्रदान करने लगे। माता लक्ष्मी तथा गणेश जी की आशीष से साहूकार का घर धन धान से भर गया। बोलो माता लक्ष्मी की जय, बोलो गणेश भगवान की जय।